हाय ऑल, मैं हूँ Reetika और आज हम लोग बनाने वाले हैं Palak Paneer, वो भी बिना लहसुन प्याज के। तो ये Palak Paneer आप व्रत में भी खा सकते हैं और नॉर्मली भी आप खा सकते हैं। तो ये Palak Paneer बिना लहसुन प्याज के बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होने वाला है। आप देख सकते हैं वीडियो में ये कितना अच्छा दिख रहा है Palak Paneer. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की Palak Paneer बनाने की ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ले लिया है पालक, इसको पानी को पहले गर्म कर लिया है, फिर उसमें पालक को हमने डाल दिया है। तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए हम पालक को अच्छे से बॉयल करना है हमें। बहुत देर तक हमें इसको नहीं बॉयल करना है, तकरीबन चार से पाँच मिनट तक हमें इसे बॉयल करना है। उसके बाद हम गैस बंद कर देंगे। आप ये पालक को निकाल के किसी ठंडे पानी में या नॉर्मल पानी में आप इसको डाल दीजिए। ये देखिए हमारा पालक अब बॉयल हो चुका है और हम इसको नॉर्मल, नॉर्मल पानी में डाल दिए हैं। आप चाहे तो आप ठंडा पानी भी, फ्रिज का पानी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे नॉर्मल टेम्परेचर का। और ये देखिए यहाँ पे हमने पानी को निकाल लिया है। अब इसको नॉर्मल टेम्परेचर का होने देते हैं, एकदम ठंडा होने देते हैं। उसके बाद इसका एक पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पे मैंने रख लिया है कढ़ाई को गैस पे, इसमें डाल दिया है सरसों का तेल। Palak Paneer आप घी में भी बना सकते हैं, घी में Palak Paneer का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ले लिया है मैंने यहाँ पे जीरा, मिर्ची और अदरक और लहसुन को हमने खल में कूच के ले लिया है। लहसुन यहाँ पे ऑप्शनल है। और यहाँ पे हमने ले लिया है ये दही, जिसको हमने अच्छे से बिल्कुल ये फेंट लिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टी दही मत लीजिएगा, इस तरीके से हम दही को फेंट लेंगे। और ये देखिए यहाँ पे हमने पालक का पेस्ट भी बना लिया। गाइस जब भी, भी आप लोग Palak Paneer बनाइए तो ट्राई करिए कि पालक जो यूज़ कर रहे हैं वो एकदम फ्रेश लीजिए, तो पनीर बहुत ही अच्छा बनके तैयार होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोसेस। तो यहाँ पे हमारा तेल भी अब गर्म हो चुका है। तो सबसे पहले इसमें जीरा का तड़का लगाते हैं और आँच को हमने इस टाइम रखा हुआ है मीडियम। उसके बाद ये लहसुन और अदरक जो हमने कूट के ले लिया है खल में, वो यूज़ कर रही हूँ। ध्यान रहे लहसुन ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और रेड मिर्ची भी हमने इसमें डाल दिया है। इसको थोड़ा सा हम पकाएंगे। लहसुन और अदरक को थोड़ा सा पकाने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं कश्मीरी मिर्च पाउडर एक अच्छे कलर के लिए। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये दही जो हमने ऑलरेडी फेंट के रखा हुआ है। तो गाइस दही का जो टेस्ट है Palak Paneer में, ये बहुत ही स्वाद आता है, बहुत ही अच्छा टेस्ट इसका आता है। तो ये पार्ट आप लोग स्किप मत करिएगा, एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। कई बार क्या होता है कि हम दही के जगह टमाटर का यूज़ कर लेते हैं, तो आप दही को, दही का ही यूज़ करके देखिए, Palak Paneer बहुत ही लाजवाब बनेगा। तो इस तरीके से हम इसको सब दही जो है हम इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे।
ये देखिए कुछ इस तरीके से मिलाएंगे और ध्यान रहे हमें नमक इस टाइम पे नहीं ऐड करना है अभी, क्योंकि उससे फिर दही का फटने का डर होता है। तो हम इस तरीके से इसको पहले अच्छे से पकाएंगे। तो दो से तीन मिनट पकाने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं ये कसूरी मेथी और कसूरी मेथी को हम अच्छे से इसमें मिला लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम इसको मिला लेंगे। तो ये देखिए अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं Palak paneer का मेन इंग्रेडिएंट और इसको अच्छे से हम बिल्कुल मिलाएंगे। ध्यान रहे जब हम पालक इसमें ऐड कर रहे हैं तो गैस को उस टाइम धीमा रखेंगे, क्योंकि पालक जब ऐड करते हैं तो काफ़ी छिटकता है ऊपर। तो आँच को धीमा रखेंगे और थोड़ी सावधानी के साथ हम सारे पालक को कढ़ाई में डाल देंगे। और पालक ऐड करने के बाद हम इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे ताकि पालक का जो कच्चापन बचा हुआ है वो चला जाए। तो इस तरीके से ये देखिए हम इसको पकाएंगे। और अब हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं अपने स्वाद के अनुसार नमक। और नमक ऐड करने के बाद हम नमक को अच्छे से इसमें मिलाएंगे और ध्यान रहे धीमी आंच पे इसको हमें पकाना है अच्छे से, जब तक कि ये जो पालक का हल्का कच्चापन है ये चला ना जाए। तो ये देख रहे हैं आप Palak paneer हमारा बहुत अच्छे से अब पक रहा है। ये देखिए आप देख सकते हैं Palak paneer अब जो है अपना ये तेल भी छोड़ रहा है और ऑलमोस्ट हमारा ये Palak paneer अब बन के रेडी है। इसको थोड़ा सा हमें और पकाने की ज़रूरत है। तो ध्यान रहे ये जो Palak paneer मैं बना रही हूँ ये तकरीबन आठ से नौ मिनट तक मैंने इसमें जब पालक ऐड करने के बाद इसको पकाया है। जब ये हल्का हल्का तेल छोड़ने लग जाएगा मतलब कि हमारा Palak paneer अब बन के रेडी है। तो ये देखिए इसको थोड़ा सा हमें और पकाने की ज़रूरत है। उसके बाद हम इसमें लगाएंगे एक स्पेशल तड़का। तो ये देखिए हमारा ग्रेवी बहुत अच्छे से पक के रेडी है। तो सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड कर रहे हैं पनीर। तो ध्यान रहे आप पनीर, अगर आपको पनीर फ्राई करके खाना पसंद है तो आप पनीर को फ्राई करके भी इसमें सबसे लास्ट में ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हम पनीर को इसमें ऐड करेंगे और बहुत अच्छे से हम इसको ग्रेवी के साथ अच्छे से मिलाएंगे कि पनीर जो है ग्रेवी के साथ बहुत अच्छे से मिल जाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम इसको मिलाएंगे। तो चलिए अब गैस को बंद कर देते हैं और तैयारी करते हैं तड़के की। तो तड़के के लिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ है देसी घी, उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर मिलाया हुआ है और लिया है मैंने इसमें हींग। तो हींग और देसी घी जब भी आप Palak paneer बनाइए तो इसका तड़का बहुत ही अच्छा लगता है Palak paneer में। और ध्यान रहे ये तड़का हमें सर्व करने के पहले लगाना है। देखिए हमारा Palak paneer बनके अब रेडी है बिल्कुल खाने के लिए। तो आज हम ये Palak paneer एंजॉय करने जा रहे हैं अपने डिनर में रोटी के साथ। तो गाइस प्लीज़ ये रेसिपी एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिए और यकीन मानिए बिना प्याज लहसुन के भी बहुत ही लाजवाब Palak paneer बनके तैयार होगा। तो गाइस प्लीज़ ये रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें भी बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये रेसिपी। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.